दोस्तों, अगर आप एक Excel यूजर हैं और कहीं पर जॉब करते हैं तो आपके सामने भी ये प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। अब वो प्रॉब्लम्स क्या है मैं आपको स्क्रीन पर दिखाता हूँ। दोस्तों, हो सकता है आपके पास में कुछ इस तरह का डेटा आ जाए और आपके बॉस ने आपसे बोला है कि भाई ये जो हमारे पास डेटा है इसमें से इस कॉलम्स के अंदर यहाँ पर आप देखेंगे कुछ टैक्स लिखे हुए हैं, यानी कि टैक्स आईडी लिखी हुई है, यहाँ पर नंबर्स आईडी लिखी हुई है, यहाँ पर टैक्स आईडी है, फिर नंबर्स आईडी है, यानी कि वो मिक्सिंग लिखी हुई है यहाँ पर। और आपसे ये कहा गया है कि भाई इस कॉलम में से आपको यहाँ पर टैक्स आईडी सेपरेट करके हमको अलग कॉलम में ला करके दो और नंबर आईडी मुझको अलग कॉलम में ला करके दो। ठीक, तो जनरली लोग क्या करते हैं जिसको पता नहीं होता वो इस टैक्स को करेंगे सिलेक्ट, यानी कि अगर हमको यहाँ पर टैक्स आईडी चाहिए, टैक्स आईडी को सिलेक्ट करेंगे, कंट्रोल की को होल्ड करेंगे और इसको पकड़ के उठा करके यहाँ पर ला करके उसको रखेंगे इस तरीके से। अब नंबर आईडी हमको चाहिए, नंबर आईडी का वो सिलेक्ट करेंगे, सिलेक्ट करने के बाद कंट्रोल की को होल्ड करेंगे और क्लिक करके यहाँ पर ड्रैग करके ला करके रखेंगे। अगर आप इस तरह से करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा टाइम जाने वाला है। दूसरी बिग प्रॉब्लम्स हमारे पास यहाँ पर ये है कि जैसे कि हमारे एक कॉलम के अंदर नेम लिखे हुए हैं, उन सभी नेम को मुझको यहाँ पर शॉर्ट लेंथ वाइज करना है। मतलब इन नेम में से जो भी सबसे छोटा नेम है, जैसे यहाँ पर राज नेम है, वो नाम पहले ऊपर आना चाहिए, जो उससे बड़ा लेंथ का नेम होगा जैसे कि मोलू है वो उसके नीचे आना चाहिए। मतलब पहले छोटा नेम, फिर उससे बड़ा नेम, फिर उससे बड़ा नेम, यानी कि शॉर्ट लेंथ वाइज हमको ये करना है। और तीसरी बिग प्रॉब्लम्स हमारे पास ये है दोस्तों कि हमको यहाँ पर इस डेटा की ड्रॉप डाउन लिस्ट को यहाँ पर क्रिएट करना है। अब आप ये बोलोगे ड्रॉप डाउन लिस्ट बनाना कौन सा बड़ी बात है, डेटा वैलिडेशन में जाकर आसानी से बना देंगे। जी हाँ दोस्तों, जरूर बना सकते हैं। जिसको नहीं पता, जैसे कि आप यहाँ पर काफ़ी सारी स्पेस है, वो क्या करेंगे, ड्रॉप डाउन लिस्ट बनाने के लिए यहाँ पर सेल पर क्लिक करेंगे और ऊपर डेटा टाइप पे जाएंगे, यहाँ से डेटा वैलिडेशन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ से जैसे वो एनी लिस्ट पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर लिस्ट पे, और सोर्स में जिस भी वैल्यू का आपको डेटा वैलिडेशन यहाँ पर ड्रॉप डाउन लिस्ट क्रिएट करनी है उसको कर लेंगे सिलेक्ट, जैसे कि ये सिलेक्ट कर लिया हमने और ओके बटन पे यहाँ पर क्लिक करेंगे। ठीक, तो वहाँ पर ड्रॉप डाउन लिस्ट तो बन जाएगी, बट यहाँ पर जैसे आप देखेंगे यहाँ पर तो इसमें एक प्रॉब्लम्स क्रिएट हो चुकी है। यहाँ पर जैसे ये दो नाम लिखे हुए थे ऊपर और उसके नीचे यहाँ पर तीन स्पेस थी, तो उसने यहाँ पर स्पेस को भी यहाँ पर सिलेक्ट कर लिया है। पर आपके बॉस ने आपसे ये बोला है कि भाई हम ये चाहते हैं कि ये जो स्पेस है इनका ड्रॉप डाउन लिस्ट क्रिएट ना हो, सिर्फ जो नेम है यहाँ पर उन्हीं का यहाँ पर ड्रॉप डाउन लिस्ट आना चाहिए, यानी कि इस ड्रॉप डाउन लिस्ट में से हमको यहाँ से स्पेस को रिमूव करना है। तो ये सारी प्रॉब्लम का सोल्यूशन हम कर सकते हैं फॉर्मूला की मदद से। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी जानने में इंटरेस्टेड हैं तो ये वीडियो लास्ट तक देखिए ना, आपके बहुत ज़्यादा काम आने वाली है। दोस्तों video में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप नए हैं हमारे चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलती रहे। तो दोस्तों जैसे कि मैंने इंट्रो पार्ट में आपसे बताया है, अगर आपके सामने भी इस तरह का कोई डेटा आ जाता है जिसमें एक कॉलम के अंदर टैक्स और नंबर्स लिखे हैं, यानी कि टैक्स आईडी लिखी है या फिर नंबर आईडी लिखी है, यानी कि मिक्स लिखे हैं आपके पास में। तो उनको आप यहाँ पर इसको सिलेक्शन बना करके इसको सिलेक्ट करेंगे और कंट्रोल की का होल्ड करके आपको यहाँ पर ड्रैग करेंगे, तो इसमें आपका बहुत ज़्यादा टाइम जाने वाला है। जी हाँ दोस्तों, हम यहाँ पर एक फॉर्मूले की मदद से इन सब का सोल्यूशन करने वाले हैं। यहाँ पर फॉर्मूला हम लगाने वाले हैं, फॉर्मूला की मिक्सिंग करने वाले हैं। हम यहाँ पर फॉर्मूला का यूज़ करेंगे filter formula, is text formula और isnumber formula. जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना है, बहुत ही अमेजिंग फॉर्मूला है Excel के अंदर। तो आपको करना क्या है, जैसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर isnumber जो फॉर्मूला होता है या फिर istext जो फॉर्मूला होता है वो काम क्या करता है। ऑब्वियसली यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ, मैं यहाँ पर फॉर्मूला लगाता हूँ पहले istext का। मैंने इक्वल टू बटन प्रेस करा, यहाँ पर istext जैसे आप यहाँ पर टाइप करेंगे और ब्रैकेट को स्टार्ट करेंगे। स्टार्ट करने के बाद ये मांगता है भाई वैल्यू दो इस टैक्स के लिए, यानी कि कहाँ से आप वैल्यू को ढूंढना चाहते हो। तो मैं ये वाली वैल्यू को सिलेक्ट कर लेता हूँ और ब्रैकेट को कर देता हूँ यहाँ पर क्लोज, एंटर की का यूज़ करता हूँ। यहाँ पर क्या दिखा रहा है, ट्रू दिखा रहा है। अभी मैं यहाँ से इसको पकड़ के नीचे की ओर जैसे मैं ड्रैग करता हूँ तो आप यहाँ पर देखना, मैं आपको फोकस करके दिखा देता हूँ यहाँ पर। तो यहाँ पर ये क्या बता रहा है, यहाँ पर ये जो लिखा हुआ है यहाँ पर, यहाँ पर दिखा रहा है ट्रू, नीचे भी ट्रू और उसके नीचे भी ट्रू, यहाँ पर दिखा रहा है फॉर्मूला। तो ऑब्वियसली istext जो फॉर्मूला काम करता है वो वैल्यू, यानी कि istext formula जब आप लगाते हो और वैल्यू को सिलेक्ट करते हो, उस वैल्यू के अंदर अगर टैक्स लिखा हुआ होगा तो वहाँ पर वो दिखाता है ट्रू, और उस वैल्यू के अंदर नंबर लिखा हुआ होगा तो उसके नीचे वो क्या दिखाएगा, फॉल्स दिखाता है। तो istext जो फॉर्मूला होता है आपकी वैल्यू में से टैक्स को ढूंढने का काम करता है। Is that clear? और जैसे कि मैं यहाँ पर इसको क्लिक कर लेता हूँ, क्लिक करने के बाद यहाँ पर मैं लगा देता हूँ फॉर्मूला, जैसे कि isnumber का, यहाँ पर टाइप करूँगा isnumber, isnumber टाइप करा, ब्रैकेट को मैं अगेन स्टार्ट कर दूंगा। ये भी वैल्यू ही मांगता है तो मैं वैल्यू को इसको कर लेता हूँ सिलेक्ट और यहाँ से ब्रैकेट को क्लोज करता हूँ, एंटर की का यूज़ करता हूँ और यहाँ से इसको पकड़ के मैं जैसे ड्रैग करता हूँ, यहाँ तक ही मैंने ड्रैग करा तो ये क्या दिखा रहा है यहाँ पर, यहाँ पर देखो ये टैक्स लिखा हुआ था तो उसने वहाँ पर ये फॉल्स दिखा दिया। तो isnumber जो फॉर्मूला काम करता है, जो वैल्यू आप सिलेक्ट करते हो उसमें से नंबर को ढूंढने का काम करता है। अगर वहाँ पर उस वैल्यू के अंदर नंबर लिखा हुआ होगा तो वो दिखा देगा ट्रू। देखो यहाँ पर ये नंबर लिखा हुआ था तो उसके सामने वो वहाँ पर वो ट्रू दिखा रहा है, ठीक। तो यहाँ पर नंबर लिखा हुआ नहीं था हमारा तो वहाँ पर वो फॉल्स दिखा रहा है। और istext जो फॉर्मूला काम करता है वो टैक्स को ढूंढने का काम करता है। आई होप कि आपको ये फॉर्मूला समझ में आ गया होगा। इन फॉर्मूला की मिक्सिंग करके ही हम यहाँ पर इन सभी को अलग अलग करने वाले हैं इस कॉलम में से। Is that clear? तो मैं इन सबको यहाँ से रिमूव कर लेता हूँ। तो यहाँ पर हम क्या काम करने वाले हैं, अपना फॉर्मूला लगाने वाले हैं। सबसे पहले यहाँ पर इक्वल टू बटन प्रेस करेंगे और यहाँ पर जो फॉर्मूला लगाएंगे हम फिल्टर का फॉर्मूला लगाएंगे। फिल्टर आप टाइप करना है, फिल्टर टाइप करेंगे, ब्रैकेट को स्टार्ट कर देंगे। ब्रैकेट को स्टार्ट करने के बाद मैं यहाँ से इसको थोड़ा सा फोकस कर लेता हूँ। यहाँ से मैंने इसको करा। इतना करने के बाद अपने यहाँ पर ये क्या मांग रहा है, Filter formula. देखो सिंटैक्स को हमेशा फॉलो करो। जैसे यहाँ फंक्शन लगा तो फंक्शन लगाने के तुरंत बाद वो उसका सिंटैक्स दिखाता है, यानी कि फॉर्मूला को आपको किस तरह से यहाँ पर लगाना है। मैं इसके सिंटैक्स के बारे में थोड़ा सा आपको समझा देता हूँ।
ये एरे मांग रहा है सबसे पहले तो एरे में जो आपकी रेंज है, यानी कि जहाँ से आपको वैल्यू को फिल्टर कराना है उस सभी वैल्यू को कर लेंगे सिलेक्ट, यानी कि इस कॉलम के अंदर जितनी भी वैल्यू आपकी लिखी है स्टार्टिंग पॉइंट से लेकर के एंडिंग पॉइंट तक उन सभी को कर लेंगे सिलेक्ट। सिलेक्ट करने के बाद कोमा लगाएंगे, कोमा लगाने के बाद उससे मांगता है इंक्लूड। इंक्लूड का मतलब क्या होता है, क्राइटेरिया, यानी कि क्या चीज़ आप इसमें से निकालना चाहते हैं। तो पहले मैं यहाँ से एरे दे देता हूँ आपको। यहाँ पर मुझे करना है क्लिक, और क्लिक करने के बाद मैं इसको नीचे की ओर ड्रैग करूँगा। ठीक, देखिए आप ड्रैग भी कर सकते हो, यहाँ पर इसको पकड़ के नीचे की ओर ड्रैग करेंगे आप आसानी से कर सकते हैं। बट अगर आपके पास में किसी भी कंडीशन में हो सकता है कि इस कॉलम के अंदर डेटा कुछ ज़्यादा लिखा हो, यानी कि सौ, डेढ़ सौ, हज़ार, लाख रो तक आपका डेटा ये लिखा हो। अब अगर यहाँ से एक लाख तक आप जाएंगे नीचे तक ड्रैग करते करते तो आपका बहुत ज़्यादा टाइम उसमें जाने वाला है। तो आपको शॉर्टकट की इसका इस्तेमाल करना है। यहाँ पर बस पहले रेंज को आपको सिलेक्ट करना है, सेल को आपको, और ये करने के बाद आपको कीबोर्ड से control plus shift plus down arrow key का यूज़ करना है। तो उससे होगा क्या कि स्टार्टिंग पॉइंट से लेकर के एंडिंग पॉइंट तक आपकी इस कॉलम के अंदर जहाँ तक वैल्यू लिखी हुई होगी वो वहाँ तक ऑटोमेटिक एरे सेलेक्ट कर लेगा। Is that clear? तो ये करने के बाद मेरा यहाँ पर एरे आ चुका है। आने के बाद यहाँ पर उसके बाद में एरे कंप्लीट हुआ, सिंगल कोमा प्रेस करेंगे। यहाँ पर सिंगल कोमा टाइप करने के बाद इंक्लूड मांगता है। इंक्लूड का मतलब ये कहता है कि आपने जो ये एरे दिया है इसमें से आपको क्या चीज़ क्राइटेरिया रखनी है, मतलब आपको नंबर क्राइटेरिया रखना है या फिर टैक्स को क्राइटेरिया रखना है। तो ऑब्वियसली हमको यहाँ पर आईडी निकालनी है, यानी कि टैक्स को हमको यहाँ पर निकालना है। तो मैं यहाँ पर फंक्शन लगाने वाला हूँ जो मैंने अभी बताया था। अगर आपको यहाँ पर टैक्स को निकालना है, यानी कि टैक्स आईडी हमको यहाँ पर निकालनी है, तो यहाँ पर फॉर्मूला हम लगाने वाले हैं istext का। Is that clear? यहाँ पर istext टाइप करेंगे और ब्रैकेट को स्टार्ट कर देंगे। ब्रैकेट को स्टार्ट करने के बाद फिर ये अगेन मांगता है वैल्यू को। वैल्यू हमारी कहाँ पर है, ऑब्वियसली इसी कॉलम के अंदर है। इसको मैं कर लेता हूँ यहाँ पर क्लिक। क्लिक करने के बाद मैं इसको ड्रैग नहीं करूँगा, मैं कीबोर्ड से control plus shift plus down arrow key का यूज़ करूँगा। उससे वो वाली वैल्यू आपकी सारी उस कॉलम के अंदर की सिलेक्ट हो जाएगी। इतना करने के बाद आपको यहाँ पर अगेन ब्रैकेट को कर देना है क्लोज। क्लोज करने के बाद यहाँ पर जैसे कि यहाँ पर कोमा लगाएंगे, कोमा लगाने के बाद यहाँ पर ये मांगता है सबसे पहले, जैसे आप यहाँ पर टाइप करेंगे, जैसे कि आप यहाँ पर टाइप करेंगे आगे ये मांग रहा है हमारा यहाँ पर इफ एम्प्टी, मतलब ये कह रहा है कि अगर आप ये देखो, हमेशा याद रखो Excel के अंदर अगर सिंटैक्स में यहाँ पर ये स्क्वायर ब्रैकेट दिख रहा है आपको, स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर जो भी वैल्यू लिखी होती है वो ऑप्शनल होती है। ऑप्शनल मतलब अगर, अगर आप उसको देना चाहो तो दे भी सकते हो, फॉर्मूले को नहीं भी देना चाहो तो कोई बेनिफिट उससे होता भी नहीं है, ठीक, नहीं भी दोगे तो कोई प्रॉब्लम्स होने वाली नहीं है हमेशा। तो ये कह रहा है कि इफ एम्प्टी, यानी कि ये जो आपने रेंज यहाँ से यहाँ तक सिलेक्ट कराई है, ये जो एरे आपने दिए हैं, इसमें से कोई सी भी सेल अगर ब्लैंक निकले, यानी कि एम्प्टी का मतलब क्या होता है, खाली होता है, अगर वो खाली हो तो उसकी जगह आप क्या देना चाहते हो, कोई टैक्स, कोई डैश, कोई सिंबल्स वगैरह आप यहाँ पर आसानी से दे सकते हैं। तो मुझको यहाँ पर कुछ नहीं देना, तो मैं इसको यहाँ से कोमे को रिमूव ही कर देता हूँ यहाँ से। आपको इतना काम करना है। इतना काम करने के बाद ब्रैकेट को अगेन क्लोज करना है और एंटर की का यूज़ करना है। जैसे आप एंटर की यूज़ करेंगे, wow, you can see the magic. आप देखेंगे आपकी इस रेंज में से यहाँ पर सभी जो आपकी टैक्स आईडी थी वो निकल के सेपरेट आ चुकी है। सेट क्लियर। इसी तरीके से हम यहाँ पर नंबर आईडी को निकालेंगे, इक्वल टू बटन प्रेस करना है आपको। अगेन फिल्टर का फॉर्मूला है आपको यहाँ पर टाइप कर देना है। फिल्टर का फॉर्मूला जैसा आप टाइप करेंगे, ब्रैकेट को अगेन स्टार्ट करेंगे और ये मांगता है एरे, एरे हमारा ऑब्वियसली यही है। कंट्रोल शिफ्ट डाउन एरो की यूज़ करेंगे, ये हमारा एरे आ चुका है। आने के बाद यहाँ पर सिंगल कोमा लगाएंगे। सिंगल कोमा लगाने के बाद इंक्लूड में क्या मांग रहा है ये, ये कह रहा है कि आपने जो ये एरे दिया है इसमें से आपको क्या चीज़ निकालना है। ऑब्वियसली मुझको क्या निकालना है, यहाँ पर नंबर्स को निकालना है। तो नंबर्स निकालने के लिए मैं यहाँ पर फॉर्मूला लगाना चाहूँगा isnumber का। isnumber काम क्या करता है कि आपकी रेंज में से नंबर को निकाल करके आपके सामने दे देता है। Is that clear? ये मांग रहा है नंबर, isnumber का फॉर्मूला मैंने यहाँ पर टाइप किया। उसके बाद में ये मांगता है वैल्यू को, वैल्यू मेरी ऑब्वियसली यही है। कंट्रोल शिफ्ट डाउन एरो की का यूज़ करूंगा सिलेक्शन बनाने के लिए, ये सिलेक्शन बन जाएगा और फिर इसको ब्रैकेट को मैं अगेन क्लोज करूंगा। ब्रैकेट को क्लोज करने के बाद यहाँ पर ये मांगता है इफ एम्प्टी, मैं इसको जूम करके फिर अगेन आपको बता रहा हूँ। इस एम्प्टी ये कह रहा है कि अगर आपकी इस रेंज में से जो आपने ये रेंज एरे दिया है इसको, इसमें से कोई सेल अगर आपकी ब्लैंक निकले तो उसके सामने आप क्या फिल कराना चाहते हैं। तो मुझको यहाँ पर कुछ भी फिल नहीं कराना क्योंकि वहाँ पर मेरी ब्लैंक सेल है ही नहीं, ठीक। और ये स्क्वायर ब्रैकेट में जो भी वैल्यू लिखी होती है वो सब ऑप्शनल होती है। ऑप्शनल का मतलब दो दोगे तो भी काम चल जाएगा, नहीं भी दोगे तो भी काम आपका चल जाएगा फॉर्मूले में। Is that clear? तो मैंने ये फॉर्मूला इस तरह से टाइप कर दिया, एंटर की का मैं यूज़ करूँगा और आप देखेंगे यहाँ पर आपकी टैक्स आईडी सेपरेट आ चुकी है निकल कर और यहाँ पर नंबर आईडी सेपरेट आ चुकी है निकल कर। Is that clear? तो दोस्तों ये टिप्स आपको कैसी लगी? फिल्टर, istext और नंबर फार्मूला की मिक्सिंग करके हम किसी भी कॉलम में से, अगर आपके कॉलम के अंदर टैक्स या नंबर लिखे हैं तो और टैक्स आईडी को, टैग यानी कि टैक्स को और नंबर को आप अलग-अलग कॉलम में भी ला सकते हैं इन फार्मूला की मिक्सिंग करके। वीडियो पसंद आए तो अभी कभी वीडियो को लाइक करो और Comments करके ज़रूर बताना कि ये टिप्स आपको कैसी लगी। एक छोटी सी बात मैं आपको बताता चलूँ, यहाँ पर मैंने इसमें जो फॉर्मूला लगाया है, फिल्टर का फॉर्मूला लगाया है, डिस्क्लेमर में थोड़ा सा सुन लो इसका। फिल्टर फार्मूला आपके सामने आ, हो सकता है कि आपके माइक्रोसॉफ्ट के अंदर ये Excel के अंदर फार्मूला ना हो, क्योंकि ये जो फिल्टर फार्मूला है 2019 में भी शायद है या 2021 में यहाँ पर वर्जन यूज़ कर रहा हूँ, 2021 वर्जन Excel का मैं यूज़ कर रहा हूँ, मेरे Excel में तो है। और अगर आपके Excel में ये फिल्टर फार्मूला आपको ना मिले तो आप office 365 365 में भी जा करके इसका यूज़ कर सकते हैं। Is that clear? चलिए बढ़ते हैं अपनी प्रॉब्लम सेकंड की ओर। इस प्रॉब्लम में क्या है दोस्तों हमारे पास, जैसे कि मेरे कॉलम के अंदर यहाँ पर कुछ नेम लिखे हैं और इस नेम में हमारे पास सवाल यहाँ पर यह है कि इन सभी नेम को मुझे शॉर्ट लेंथ वाइज यहाँ पर लिखना है। मतलब जैसे कि यहाँ पर ये राज है, जो सबसे छोटा नेम है वो पहले ऊपर आना चाहिए, फिर उससे छोटा नेम उसके नीचे आना चाहिए, फिर उससे छोटा नेम उसके नीचे आना चाहिए। यानी कि इन सभी नेम को मुझे असेंडिंग ऑर्डर के अंदर लिखना है। असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर तो आप जानते होंगे ना दोस्तों।
असेंडिंग मतलब ऐसा होता है कि सबसे छोटा फिर उससे बड़ा फिर उससे बड़ा फिर उससे बड़ा क्रम वाइज आता है। पहले सबसे छोटी वैल्यू आती है, फिर उससे बड़ी वैल्यू आती है, फिर उससे बड़ी वैल्यू आती है। और डिसेंडिंग में क्या होता है, पहले सबसे बड़ी वैल्यू आती है, फिर उससे छोटी वैल्यू आती है, फिर उससे छोटी वैल्यू आती है। तो हम यहाँ पर चाहते हैं कि पहले सबसे छोटी वैल्यू यहाँ पर हमारी आ जाए, फिर उससे बड़ी वैल्यू आए, फिर उससे बड़ी वैल्यू आए, मतलब सबसे छोटा नेम फिर बड़ा नेम फिर उससे बड़ा नेम। तो ये सब करेंगे कैसे, इक्वल टू बटन प्रेस करो अपने सेल में आकर के, और यहाँ पर फॉर्मूला आप लगाएंगे sort by, S O R T, sort by. यहाँ पर नीचे आ गया मेरा, मैं इसको कर लेता हूँ सिलेक्ट और ब्रैकेट को अगेन स्टार्ट करता हूँ। सॉर्ट बाय का नीचे सिंटैक्स ये दिखा रहा है, मैंने हमेशा बताया फॉर्मूला लगाने के तुरंत बाद सिंटैक्स को फॉलो करो। पहले क्या बता रहा है ये एरे, एरे ऑब्वियसली हमारा ये है। अगर आपका ये एरे जो आपका नेम वाला कॉलम है इसके अंदर वैल्यू ज़्यादा लिखी है तो आपको ड्रैग करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। कंट्रोल शिफ्ट डाउन एरो की आप जैसे यूज़ करेंगे तो ये पूरी रेंज को जहाँ तक आपकी वैल्यू लिखी होगी वहाँ तक ये सिलेक्ट कर लेगा। Is that clear? इतना करने के बाद यहाँ पर आप क्या लगाएंगे, सिंगल कोमा प्रेस करेंगे। सिंगल कोमा प्रेस करने के बाद कह रहा बाई एरे, किस एरे के द्वारा आप निकालना चाहते हो, और अगेन तो हम यहाँ पर क्या दे देंगे लेन, लेन फॉर्मूला जो मैंने अभी आपको बताया था, लेन यहाँ पर टाइप करेंगे अगेन फॉर्मूला और ब्रैकेट को स्टार्ट कर देंगे। जैसे ही ब्रैकेट को अगेन स्टार्ट करेंगे ये फिर टैक्स मांगेगा। टैक्स हमारा कौन सा है, ऑब्वियसली यही टैक्स है सेम हमारा, और ये रेंज को पूरी को सिलेक्ट कर लेंगे क्योंकि हमें सभी में से हमको नाम को यहाँ पर छांट करके लेंथ वाइज यहाँ पर ला करके रखना है। तो मैंने यहाँ पर लेंथ को करा सिलेक्ट। सिलेक्ट करने के बाद कंट्रोल शिफ्ट डाउन एरो की का यूज़ करूँगा, किस लिए मैंने आपको बता चुका हूँ, मैं बार बार बताऊंगा नहीं, ठीक है। इस पूरी रेंज को वो कर लेता है सिलेक्ट। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आप ब्रैकेट को कर देंगे क्लोज। जैसे आप ब्रैकेट को क्लोज करेंगे और यहाँ पर सिंगल कोमा टाइप करेंगे, जैसे ही आप सिंगल कोमा टाइप करेंगे तो ये यहाँ पर ये बताएगा कि आप इस टैक्स हो, यानी कि ये जो लेंथ आपने दी है इस लेंथ में से आप इस लेंथ को असेंडिंग ऑर्डर में लाना चाहते हो या फिर डिसेंडिंग ऑर्डर में लाना चाहते हो। आपको ये दिख रहा है असेंडिंग, जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया था, ये टिक शुरू होने से पहले असेंडिंग ऑर्डर क्या होता है, डिसेंडिंग ऑर्डर क्या होता है। असेंडिंग मतलब सबसे छोटा, फिर उससे बड़ी वैल्यू, फिर उससे बड़ी वैल्यू। ऑब्वियसली हम लाना चाहते हैं असेंडिंग ऑर्डर में। तो असेंडिंग ऑर्डर के लिए यहाँ पर असेंडिंग टाइप नहीं करना, उसके आगे यहाँ पर कोड दे रखा है जो यहाँ पर ये बता रहा है असेंडिंग ऑर्डर के लिए यहाँ पर आप टाइप कर सकते हैं वन को, और डिसेंडिंग ऑर्डर के लिए आप यहाँ पर टाइप कर सकते हो माइनस वन को। तो मुझको डिसेंडिंग ऑर्डर नहीं चाहिए, असेंडिंग ऑर्डर चाहिए, तो यहाँ पर मैं टाइप करूँगा वन। जैसे मैं यहाँ पर वन टाइप करूँगा और ब्रैकेट को मैं कर देता हूँ यहाँ पर क्लोज, अगेन ब्रैकेट को क्लोज करूँगा और एंटर की का यहाँ पर यूज़ करूँगा। तो ये एक्सेल ये कह रहा है कि भाई आपने ब्रैकेट क्लोज नहीं किया है, ज़्यादा ब्रैकेट क्लोज कर दिया, तो यहाँ पर ओके बटन पर कर देता हूँ क्लिक। वाह, आप देखेंगे आपका नेम शॉर्ट वाइज यहाँ पर होकर के आ चुका है। जेड आप यहाँ पर देखेंगे जैसे राज है, राज सबसे ऊपर यहाँ पर आ चुका है, फिर उससे बड़ा नेम एक मोलू है, फिर उससे बड़ा नेम कुमार है, फिर अतुल कुमार है, पूजा पाल है, ऋतिक है, सतीश राणा है। तो ये लेंथ वाइज शॉर्ट होकर के यहाँ पर आ चुका है। ये बहुत ही अमेजिंग ट्रिक है, आपके सामने भी ये क्वेश्चन आ सकता है और ये डायनेमिक है। आप यहाँ से जैसे कि फॉर एग्जांपल ये आ, मोलू है, मोलू आप यहाँ पर देखेंगे सबसे पहले ये सेकंड नंबर पर आ रहा है। अगर मोलू का मैं यहाँ पर नेम आ, कुछ आ, बड़ा कर देता हूँ, जैसे कि मोलू कुमार सिंह मैंने यहाँ पर टाइप कर दिया और राजपूत मैंने यहाँ पर ये टाइप कर दिया, यानी कि मुझको आई थिंक ये लग रहा है कि ये जो मैंने नाम टाइप करा है ये इस पूरी रेंज में से सबसे बड़ा नेम है। तो ऑब्वियसली ये सब नेम, ये वाला नेम सबसे नीचे आना चाहिए। जैसे मैं एंटर की का यूज़ करूँगा तो आप देखेंगे ये डायनेमिक अपडेट हो चुका है और मोनू कुमार सिंह जो है वो लेंथ के सबसे नीचे आ चुका है, आप देखेंगे यहाँ पर, क्योंकि ये नाम सबसे लेंथ में सबसे बड़ा हो चुका था। तो दोस्तों ये थी आपकी सेकंड प्रॉब्लम का सॉल्यूशन जो बहुत ही अमेजिंग था। आपके सामने भी ऐसी प्रॉब्लम्स आ सकती है। वीडियो पसंद आ रही हो और आपको अगर हमारे टीचिंग स्टाइल पसंद है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। चलिए बढ़ते हैं अपनी प्रॉब्लम्स थर्ड की ओर। इस प्रॉब्लम के अंदर दोस्तों हमारे पास यहाँ पर ये है कि जैसे कि मेरे पास यहाँ पर नेम दिए हुए हैं और इन सभी नेम के अंदर मेरे यहाँ पर नेम लिखे हैं और कहीं कहीं पर यहाँ पर ब्लैंक सेल है हमारे यहाँ पर। तो इन सभी नेम को मुझको यहाँ पर ड्रॉप डाउन लिस्ट को क्रिएट करना है। ड्रॉप डाउन लिस्ट क्रिएट करने के लिए जनरली लोग जानते ही होंगे आपको डेटा पर जाना है और डेटा पर जाने के बाद आपको यहाँ पर डेटा वैलिडेशन पर आपको क्लिक करना है। डेटा टाइप पे आप जाएंगे, डेटा वैलिडेशन पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने का आपको यहाँ पर अलाउ में एनी वैल्यू की जगह आपको यहाँ पर लिस्ट पर क्लिक करना है। जैसे आप लिस्ट पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर सोर्स में, मैं आपको फोकस कर रहा हूँ, सोर्स में आपको यहाँ पर ये जो आपके नेम के अंदर सभी नेम लिखे हैं उन सभी को आपको सिलेक्ट कर लेना है। जैसा आप इनको सभी को सिलेक्ट करेंगे, सिलेक्ट करने के बाद उसकी रेंज यहाँ पर ऑटोमेटिक आ जाएगी। सिलेक्शन के बाद ऑब्वियसली आ ही जाती है और ओके बटन का आप यहाँ पर यूज़ करेंगे। जैसे ही आप ओके बटन का यूज़ करेंगे तो आप यहाँ पर देखेंगे ये ड्रॉप डाउन लिस्ट का बटन आपके सामने आ चुका है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये सभी नेम आपके यहाँ पर शो होकर के दिखाएंगे। यहाँ पर आप देख रहे हो, यहाँ पर जैसे कि रोहित, राजपूत, राणा, प्रजापति आपके यहाँ पर सभी नेम यहाँ पर दिखा रहे हैं। बट इसमें एक कंडीशन ये है, आपके बॉस ने आपसे कहा भी आपने ड्रॉप डाउन लिस्ट क्रिएट कर दी और हम ये चाहते हैं कि इस ड्रॉप डाउन लिस्ट, यहाँ पर जो भी ड्रॉप डाउन लिस्ट क्रिएट हो उसमें ये ब्लैंक सेल, आप देखेंगे ना इन दो नेम के नीचे ये तीन ब्लैंक सेल थी, तो उसने इन तीनों ब्लैंक सेल का भी यहाँ पर ड्रॉप डाउन लिस्ट बना लिया है। नीचे फोर्थ नंबर पे ये नाम था राजेश सिंह, तो फोर्थ नंबर पे शो होकर के दिखा रहा है। जैसे आप नीचे आएंगे यानी कि आपकी इस रेंज के अंदर जहाँ पर भी ब्लैंक सेल थी वहीं पर इसने उन सभी का ब्लैंक सेल का भी ड्रॉप डाउन लिस्ट यहाँ पर क्रिएट कर लिया है। बट सवाल हमारा यहाँ पर यह है कि ये ब्लैंक सेल हमको नहीं चाहिए, सिर्फ जो हमारे नेम लिखे हैं उन्हीं का यहाँ पर नाम चाहिए। तो ऐसी कंडीशन में आपको करना क्या है, इसको मैं यहाँ से अंडू कर लेता हूँ, मुझको नहीं चाहिए। सबसे पहले आप क्या करेंगे, मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ निकाल करके। सबसे पहले यहाँ पर जैसे कि मैं एक फॉर्मूला लगा लेता हूँ, मैंने यहाँ पर क्लिक करा, क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप फॉर्मूला लगाएंगे फिल्टर का, इक्वल टू बटन प्रेस करना आपको और फिल्टर टाइप करना है। फिल्टर आप टाइप करेंगे, यहाँ पर ब्रैकेट को स्टार्ट कर देंगे। ब्रैकेट को स्टार्ट करने के बाद यहाँ पर आप इस रेंज को सिलेक्शन बना लेंगे, क्लिक करेंगे और नीचे की ओर ड्रैग कर लेंगे। आप ड्रैग भी कर सकते हैं और इसको कंट्रोल स्लिप डाउन एरो के साथ सिलेक्ट भी कर सकते हैं। ये मैंने ड्रैग करा, ड्रैग करने के बाद यहाँ पर सिंगल कोमा देंगे। सिंगल कोमा देने के बाद फिल्टर का जो सिंटैक्स होता है वो हमेशा फॉलो करो, मैंने आपको बताया है। ये एरे मांगता है, एरे के बाद क्या मांगता है, ये इंक्लूड। इंक्लूड मतलब ये कह रहा है कि इस रेंज में से आपको क्या चीज़ क्राइटेरिया रखनी है। तो क्राइटेरिया में यहाँ पर अगेन सेम यही एरो दे दूंगा यहाँ पर। तो मैंने यहाँ पर इसको करा क्लिक, क्लिक करने के बाद सेम यही एरो मैंने एरे यहाँ पर फिल करा दिया। इतना कराने के बाद यहाँ पर आपको टाइप करना है less than again greater than. इसका मतलब क्या होता है मैं आपको फोकस करके यहाँ पर दिखा देता हूँ। ये जो आपका फॉर्मूला यहाँ पर लगा है, ये फॉर्मूला ये कह रहा है कि फिल्टर हमने फॉर्मूला यहाँ पर लगाया, एरे हमने टाइप कर दिया, अगेन सेम वही एरे हमने टाइप करा। और ये जो होता है ना less than again greater than, इसका मतलब होता है नॉट इक्वल टू, यानी कि बराबर नहीं है। ठीक, किसके इक्वल टू बटन प्रेस करना आपको, और यहाँ पर inverted comma again inverted comma, दो बार इन्वर्टेड कोमा प्रेस करने का मतलब ये होता है Excel के अंदर ब्लैंक चीज। ठीक, मतलब इसका पूरी रेंज का मतलब ये हो गया। यहाँ से इंक्लूड में मैंने ये जो वैल्यू यहाँ पर दी है, इसका मतलब ये हो गया कि ये रेंज नॉट इक्वल टू है किसके, ब्लैंक सेल के। तो वहाँ पर क्या दिखा दे, यानी कि उन सभी ब्लैंक सेल को वो इग्नोर कर दे और ये रेंज हमको दिखा दे जो हमने पहले दी है। आई होप कि ये ऑप्शन आपको समझ में आ गया होगा, या अगर नहीं आया समझ में तो मैं आपको बार बार रिपीट नहीं करूँगा, वीडियो को स्किप करो पीछे की ओर और दोबारा रिपीट करके सुन लो। ठीक, तो मैं इसको कर लेता हूँ जूम आउट और यहाँ से ब्रैकेट को कर देता हूँ क्लोज। ब्रैकेट को क्लोज करने के बाद एंटर की का आप यूज़ करेंगे और अगेन एंटर की का यूज़ करेंगे। वाह, आपके सामने ये सभी नेम यहाँ पर आ चुके हैं निकल के। जो मतलब इस फॉर्मूला के अंदर क्या था कि इस फॉर्मूले के अंदर इसने इस रेंज में से ये जो नोट इक्वल टू लिखा हुआ था बराबर नहीं था फॉर्मूले के, ठीक, तो उसने जहाँ पर ब्लैंक सेल थी उन सभी को इग्नोर किया और आपके सामने जो नेम लिखा हुआ था उसका सभी का यहाँ पर नेम ला करके दे दिया है। अब हमको ड्रॉप डाउन लिस्ट क्रिएट करनी है, तो यहाँ पर क्लिक करेंगे, अगेन डेटा टैब में जाएंगे, डेटा वैलिडेशंस पे जाएंगे और यहाँ से लिस्ट को क्लिक कर लेंगे, लिस्ट ले लेंगे यहाँ से एनी वैल्यू की जगह पर। और सोर्स में बच्चे बोलेंगे सर इसी को सिलेक्ट कर लेना है, तो इसको आप सिलेक्ट कर सकते हो। ठीक है, जैसे मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ, सिलेक्ट करने के बाद इसको ओके बटन पर कर देता हूँ क्लिक, तो आपकी यहाँ पर ड्रॉप डाउन लिस्ट आ चुकी है। इन सभी नेम के यहाँ पर ड्रॉप डाउन लिस्ट बन के आ चुकी है। बट बाई चांस अगर मैं जैसे कि यहाँ पर कोई नेम ऐड कर देता हूँ, मैंने यहाँ पर टाइप करा एम्स और एंटर की का मैं यहाँ पर यूज़ करता हूँ, तो आप देखेंगे यहाँ पर तो वो ऐड हो चुका है। ठीक, और यहाँ पर जैसे क्लिक करेंगे यहाँ से एक नाम गायब हो चुका है। आप देखेंगे सबसे लास्ट का जो नेम यहाँ पर दिखा रहा है, मैं आपको फोकस करके दिखा रहा हूँ, यहाँ पर दीवान खान। ठीक है, यहाँ पर दीवान खान जो यहाँ पर नाम दिखा रहा है, बट यहाँ पर क्या दिखा रहा है, सतीश राणा। ठीक, तो यहाँ पे तो पूरे नाम वो ऐड करके दिखा रहा है, बट इसमें से एम्स आपका नेम ऐड आ चुका है। मैं ऊपर दिखाता हूँ, देखो यहाँ पर एम्स तो ऐड हो चुका है, बट जैसे इसमें एक नाम ऐड हुआ यहाँ से एक नाम गायब हो गया है। मगर यहाँ पर लिस्ट में देखेंगे एम्स ऐड हो चुका है, नीचे वो बढ़ चुका है, मगर सतीश राणा इसमें नहीं आ रहा। तो ऐसी कंडीशन में अगर ये आपके सामने प्रॉब्लम्स क्रिएट हो सकती है कि ड्रॉप डाउन लिस्ट हम जो भी यहाँ पर बनाएं, बनाने के बाद आपकी जो ब्लैंक सेल हैं इन फ्यूचर अगर उसमें कोई भी नाम यहाँ पर हम टाइप करें तो वो ड्रॉप डाउन लिस्ट में भी ऐड हो जाना चाहिए। ठीक, तो ऐसी कंडीशन में आपको करना क्या है, यहाँ पर ऐसी कंडीशन में आप इसको यहाँ से डिलीट कर दो, हमको नहीं चाहिए यहाँ पर ये। तो आप ड्रॉप डाउन लिस्ट जब बनाएंगे इस पर क्लिक करो, डेटा पे जाओ, डेटा वैलिडेशन पे जाएंगे, अलाउ में लिस्ट को सिलेक्ट करेंगे और सोर्स में यहाँ पर सबसे पहली वाली जो वैल्यू आपकी यहाँ पर है जो आपने Filter formula लगाया था उसको करेंगे सिलेक्ट। सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर हैश टाइप कर देना है, शिफ्ट के साथ थ्री, ये जो हैश होता है ना, मैं आपको फोकस करके यहाँ पर दिखा देता हूँ अगेन, शिफ्ट के साथ हैश थ्री आपको यहाँ पर टाइप कर देना है। ये टाइप करने के बाद अगेन ओके बटन पर आपको यहाँ पर क्लिक करना है। बस आपको ओके बटन पर यहाँ पर क्लिक करना है, आपके सभी नेम यहाँ पर ये आ चुके हैं। और अब अगर यहाँ पर आप, आप देखेंगे सबसे लास्ट में जो नाम दिखा रहा है सतीश राणा दिखा रहा है, ठीक। यहाँ पर आप जो भी नाम यहाँ पर ऐड करेंगे अपना आकर के, मैंने यहाँ पर जैसे टाइप करा एम्स और एंटर की का मैं जैसे यूज़ करता हूँ, यहाँ पर भी वो ऐड हो चुका है। और यहाँ पे मैं जैसे क्लिक करता हूँ एम्स हमारा ऐड हो चुका है। और नीचे जैसा आप आकर के देखेंगे सतीश राणा यहाँ पर भी है, यहाँ पर सतीश राणा है तो यहाँ पर भी सतीश राणा है, तो यानी कि उसमें वो ऐड हो रहा है। मैं नीचे आकर के इसमें एक और नाम टाइप कर देता हूँ, कंप्यूटर मैंने टाइप कर दिया और एंटर की का जैसे यूज़ करता हूँ तो यहाँ पर भी वो ऐड हो चुका है नाम। ये सब डायनेमिक है आपस में, ठीक है। ड्रॉप डाउन लिस्ट में मैं यहाँ पर जा करके देखूंगा फोर्थ नंबर पर आपका कंप्यूटर भी ऐड हो चुका है। Excel की बिग प्रॉब्लम का सोल्यूशन जो मैंने तीन ट्रिक्स के अंदर आपको ये सोल्व करके बताया है।